Hello good evening everyone, मैं डॉक्टर स्वाति शर्मा ENGLISH SUTRAA में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? और आज जो है मैं आप लोगों के लिए जो सेशन लेकर आई हूँ वो आपका अभी आपको पता ही होगा कि बीपीएससी की डेट्स जो हैं वो आ चुकी हैं, तो ग्रामर का सेशन लेकर आई हूँ और जिसमें DSSSB और बीपीएससी दोनों के लिए ही हेल्पफुल है। क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर के, ग्रामर के क्वेश्चंस हैं और ये DSSSB और बीपीएससी दोनों के लिए ही हेल्पफुल है क्योंकि ग्रामर के क्वेश्चन है। ये DSSSB का 2018 का पेपर है जो मैं सॉल्व करवा रही हूँ, मगर आप बीपीएससी वाले भी इसे कर सकते हैं क्योंकि इसमें ग्रामर के ही क्वेश्चंस हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> और हमारा जो ये आज का सेशन है इसमें कुछ क्वेश्चंस जो ग्रामर के हैं, आप ग्रामर का जो पार्ट होता है वो बहुत ध्यान से सोच समझ के करने वाला पार्ट होता है क्योंकि उसमें जल्दबाजी जो होती है वो इंसान को बुद्धि भ्रष्ट कर देती है। तो इसलिए ग्रामर के क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से सॉल्व कीजिए। और DSSSB का हमारा जो बैच है वो चल रहा है और those who are interested in taking admissions, आप सबसे पहले हमारा ऐप डाउनलोड करिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद आप इसके लिंक में भी, इसमें भी डिस्क्रिप्शन में भी इसका एपीके लिंक दिया हुआ है जिस पर आप क्लिक करके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। और DSSSB का बैच डाउनलोड सॉरी ऐप डाउनलोड करने के बाद आप DSSSB के बैचेस को देख सकते हैं जिसमें तीन बैचेस हैं, एक लिटरेचर का, एक लिटरेचर प्लस ग्रामर का, ये दोनों लाइव हैं, और एक वीडियो बैच। भाई ऐसा है, एक चीज़ मैं आपको क्लियरली बता दूं, नोट्स बैचेस के साथ अवेलेबल है, अलग से हम नहीं बेचते। बहस हम किसी से करते नहीं कि भाई क्यों नहीं बेचते, ये भी तो पार्ट होते हैं, ये है वो है। भाई हमारा अपना वो है, हमने मैंने जो ये नोट्स बनाए हैं बड़ी मेहनत से बनाए हैं, बड़ी मेहनत से बनाए हुए नोट्स हैं। उसमें मुझे ये लगता है मैं एक अच्छी पढ़ाने वाली टीचर हूँ, तो कोई ये सोचे कि भाई हम सिर्फ नोट्स लेके, तो भैया मार्केट में बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, मैं तो अपने नोट्स, खाली नोट्स नहीं बेचती, बात खत्म हो गई। तो जो बैचेस को लेते हैं उनको नोट्स मिलते हैं, बाकी तो भैया जिनको मेरे पे विश्वास नहीं है तो वो नोट्स भी लेके क्या करेंगे? वो आप जिनके से आप पढ़ रहे हो या आप जो मार्केट में है आप उनसे वो ले लो, चीज़ें खरीद लो। मगर मेरे जो नोट्स होते हैं वो मेरे बैच के साथ ही अवेलेबल होते हैं, ऐसे अलग से नहीं मिलते हैं क्योंकि मेहनत, बड़ी मेहनत करके बहुत बहुत ज़्यादा उनमें सोच समझ के बनाए हुए नोट्स हैं और क्लासेस के हिसाब से ही बनाए हुए नोट्स हैं, तो वो मिलते हैं जो लोग बैच खरीदते हैं। बैचेस आप देख सकते हैं कि ENGLISH SUTRAA के ऐप पर आपको जब जाएंगे स्टोर में आपको बैचेस जो हैं वो दिख जाएंगे, ठीक है जी। उसके बाद ये एक यूनिक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ है जो पेपर वन के लिए हम लोगों ने डिज़ाइन करवाई है। ये है यूनिक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़। इसमें आपके बहुत सारे, आप ये मान के चलिए कम से कम इसमें मोर देन जो है सिक्सटी थाउजेंड क्वेश्चंस जो हैं वो इसमें होंगे। बहुत क्वेश्चंस हैं इसके अंदर। ये फर्स्ट पेपर के लिए, हाँ इसमें DSSSB, BPSC के जो है उसके लिए भी है, ये DSSSB के सेकंड पेपर के लिए भी है, क्योंकि इसमें EMRS है, NVS का है, और इसमें जो है वो BPSC का भी दिया हुआ। तो ये एक कॉम्बो पैक है, सभी एग्जाम्स के लिए ये एक कॉम्बो पैक जो है वो है। ठीक है, चलिए अब इसके साथ ही हम लोग जो है वो क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन अगर आप देखते हैं तो पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है they were questioning the spy. तो पहले आप क्वेश्चन देख लो, ऑप्शन भी आराम से देखो, और आपके पास कुल बीस सेकेंड्स हैं जो आप ये क्वेश्चन को सॉल्व करो। They were questioning the spy, question किसमें लिखा हुआ है? कंटिन्यूअस टेंस में, पास्ट कंटिन्यूअस में लिखा हुआ है। तो पैसिव वॉइस बनाना है, तो आप जहां पर भी आपको बीइंग दिखे आप वहां पे देखो और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो बीइंग जो दिख रहा है वो आपको सी में दिख रहा होगा, the spy was being question by them. वैसे देम यूज करते भी हैं नहीं भी करते हैं, तो इसका आंसर होगा सी। ट्वेंटी सेकेंड्स में ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाना चाहिए, तो the answer is C. Now the next question is I was obliged to do so. अब ये जो क्वेश्चन है ये ऑलरेडी पैसिव वॉइस में है, इसका एक्टिव वॉइस है। I was obliged to do so, ठीक है, ओब्लाइज्ड वर्ड किस में आ रहा है आप ये देखिए, एक ही में आ रहा है, that is B. Circumstances obliged me to do so, I was obliged to do so. Circumstances को uh, जो है वो उसमें पैसिव uh, वॉइस में यूज नहीं किया, the answer is B. तो ये हो गया आपका answer, that is B, circumstances obliged me to do so. Now the next one is you must apologize dash you will be punished. तो माफी मांग लो, नहीं otherwise you will be punished. तो यहाँ पर ये आएगा नहीं तो otherwise you will be punished. अब आपका जो ये सेंटेंस है, अब मैं आपसे अगर ये पूछूं ये सेंटेंस जो है वो लिखा किस में है, that is a compound sentence. और ये जो है आपका आ, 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 कौन सा कंजंक्शन है, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, ये प्रिंसिपल क्लॉज है, ये दूसरी प्रिंसिपल जो इसकी कोऑर्डिनेट, और जो जोड़ने वाला कंजंक्शन है दैट इज कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन. तो जो है भाई कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस जो होते हैं, cumulative conjunction, adversative conjunction, illative conjunctions, ये सारे जो कंजंक्शंस होते हैं चार पार्ट्स होते हैं इन कंजंक्शंस के। और इन कंजंक्शंस में हमें जो सबसे पहले ये देखना होता है कि जो सेंटेंस है वो जो कंपाउंड सेंटेंसेस होते हैं वो फैन बॉयज़ कंजंक्शन से जुड़े हुए होते हैं, और ये बता रहा है कि ये चॉइस दे रहा है कि भाई माफ़ी मांग लो नहीं तो तुमको पनिशमेंट मिलेगी, तो इसमें आंसर आएगा अदरवाइज।
There was a little hope of success da- uh, dash they decided to perform the operation, whereas, so, nevertheless, neither. अब आप अगर ये देखें तो इसमें भी आपको कंजंक्शन जो है वो भरना है कि भाई बहुत कम उम्मीद थी, तो कंट्रास्ट बताने वाला ही है। तो ये जो है कि वो चॉइस बताने वाला था, ये कंट्रास्ट बताने वाला है, ये सारे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस हैं कि बहुत कम उम्मीद थी जो है उसके उसके पेशेंट के जो है रिकवर होने की, फिर भी उन्होंने जो है ऑपरेशन परफॉर्म किया। तो ये कंट्रास्ट बता रहा है और इसमें कंट्रास्ट बताने वाला कौन सा है, दैट इज नेवरदलेस, और ये कौन सा है, that is a compound sentence. He was dash praised but also rewarded. अब आप यहाँ देखिए या फिर यहाँ पर कंजंक्शन भरने हैं। ये देखिए यहाँ बट ऑल्सो आ रहा है, बट ऑल्सो को जो फॉलो करता है, बट ऑल्सो को बट ऑल्सो को फॉलो नहीं करता, बट ऑल्सो फॉलो किसे करता है, नॉट ओनली को। तो he was not only praised but also rewarded. इनके पार्ट ऑफ स्पीच का ध्यान रखना होता है कि दोनों के बाद, नॉट ओनली के बाद भी और बट ऑल्सो के बाद भी सेम पार्ट ऑफ स्पीच जो है वो आनी चाहिए। अगर आप लोगों ने कंजंक्शंस जो हैं वो पढ़े हुए हैं तो आपको कंजंक्शंस में ये पा-, पार्ट्स जो हैं ये बहुत अच्छे से पता होने चाहिए। जैसे मैं पढ़ाते हुए बताती हूँ कि भाई कंजंक्शंस को हम पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, और मैंने अपनी किताब में भी इसको बहुत अच्छे से दे रखा है। आप लोगों ने अगर मेरी किताब देख रखी हो तो, तो मैं आपको अपनी किताब में से ही खुद थोड़ा सा कुछ बताने की जो है मैं चाह रही हूँ कि मैं आपको बता दूँ। <clears throat> किताब भी मैं आपको दिखा दूँगी। और ये है मेरी किताब, इसमें काफ़ी अच्छे से चीज़ें जो है दी हुई हैं, प्रैक्टिस वगैरह भी, लेकिन ये सिर्फ यूपी टीजीटी के लिए है। फिर मैं बोल रही हूँ ये सिर्फ यूपी टीजीटी के लिए, इसमें ग्रामर वाला जो पार्ट है उसमें से मैं बता रही हूँ कि आप यहाँ पर, मैं आप लोगों को बता रही हूँ, जैसे ये वाले थे और जैसे कंजंक्शंस को जब हम डिवाइड करते हैं, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस जो होते हैं that is cumulative, adversative, alternative and illative. तो ये जो कंजंक्शंस होते हैं ना, जो इनमें कंजंक्शंस आते हैं, ये दो आ, समान क्लॉजेस को जोड़ने का काम करते हैं। क्यूमुलेटिव कंजंक्शंस वो होते हैं जो एक स्टेटमेंट को दूसरे स्टेटमेंट से केवल जोड़ते हैं। एडवर्सेटिव जो होते हैं वो एडवर्सेटिव कंजंक्शंस जो होते हैं कंट्रास्ट बताते हैं, और जैसे बट है, और जो जैसे इस वाले में था उससे पहले वाले सेंटेंस में था जो कंट्रास्ट बताने वाला। ऑल्टरनेटिव जो होते हैं वो चॉइस देते हैं कि ऐसा कर लो इधर और ऐसा कर लो नहीं तो ये होगा। इलेटिव जो होते हैं वो रिजल्ट बताते हैं। तो आपको इन कंजंक्शंस की जो ये कैटेगरीज हैं, ठीक है, जो ये जो है आपकी कैटेगरीज है, तो जैसे ये नॉट ओनली बट ऑल्सो जो है ये एक स्टेटमेंट को दूसरे स्टेटमेंट से जोड़ने का काम कर रहा है, तो यहाँ पर ये क्यूमुलेटिव में आता है। He was not only praised but also rewarded. तो यहाँ पर <clears throat> ये कंजंक्शंस, ये कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के जो है प्रकार है। What did you pay for this. अब इसमें ये पूछा गया है कि, फिर मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि ये जो है ना, ये 2018 का DSSSB का टीजीटी का पेपर है। और मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ ये बताती हूँ, मैं थोड़ा सा मैं स्टडी करती हूँ तो मैं ये बताती हूँ। देखिए भाई, 2015 में पेपर हुआ था पहले, 2015 में जो पेपर हुआ था, अगर हम DSSSB के पेपर को बांटते हैं तो जो 2015 का पेपर था उसमें आप ये मान के चलिए 15 से 17 क्वेश्चन जो हैं वो लिटरेचर के थे, उसके बाद जो हैं 30 क्वेश्चंस जो हैं उन्होंने पेडागॉजी के दिए थे, और जो बचे हुए बाकी के क्वेश्चन थे, अब आप इसमें 45 बाकी के जो आ, मेरे ख्याल से एक बार मैं फिर से काउंट कर लेती हूँ कितने क्वेश्चंस थे। आ, मैंने उस दिन वैसे काउंट तो करे थे, मगर फिर भी मैं दोबारा से एक बार काउंट कर लेती हूँ। तो क्वेश्चन थे हमारे यहाँ 15-17 नहीं थे, ये थे 25 के करीब क्वेश्चन थे। 30 क्वेश्चंस जो है वो पेडागॉजी के थे। तो आप ये देखिए 55 और जो बचे हुए क्वेश्चन थे, यानी कि भाई 55 के बाद जो 45 क्वेश्चन थे वो ग्रामर के थे, ठीक है। तो ये हो गए आपके ग्रामर के। अब उसके बाद हम 18 पे चलते हैं। तो 18 का जो उसका आ, था इसमें, उसमें 18 में 40 क्वेश्चंस जो हैं वो लिटरेचर के हैं, उसके बाद 50 क्वेश्चन जो हैं वो ग्रामर के हैं, और जो 10 क्वेश्चन हैं वो पेडागॉजी के हैं, ठीक है। उसके बाद जो 21 का है भाई, अब आप वो देखिएगा 21 का है इनका, तो 21 में इन्होंने जो क्वेश्चंस दिए हैं इसको भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आठ क्वेश्चन पेडागॉजी के थे और इसके बाद थे जी सोलह क्वेश्चन थे इसमें 2021 में सोलह क्वेश्चन थे लिटरेचर के और आठ क्वेश्चन थे पेडागॉजी के और बाकी आप सोलह और आठ को जो बचे हुए क्वेश्चन जितने रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन हैं वो जो है ग्रामर के थे। ठीक है जी। तो अब आप ये देखिए कि मतलब अगर आप ये मान के चलिए चलिए पच्चीस मान लेते हैं तो पचहत्तर क्वेश्चन जो है वो ग्रामर के दिए थे उन्होंने, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन ग्रामर के थे। तो अब आप यहाँ धीरे धीरे जिस तरीके से देख रहे हैं फोर्टी फाइव, फिफ्टी, सेवेंटी फाइव, तो मेरा ये मानना ये है कि भाई उन्होंने जैसे कभी बहुत अनप्रडिक्टेबल है तो मैं इस हिसाब से करके चल रही हूँ कि भाई जैसे पंद्रह में जो उनका था तो उन्होंने जो है पच्चीस क्वेश्चन दिए थे, फिर उसके बाद चालीस क्वेश्चन हो गए थे, फिर उसके बाद वो जो है वो पंद्रह के करीब सोलह के करीब क्वेश्चन आ गए थे। तो हो सकता है कि इस बार का जो इनका ये रहे कि फोर्टी जो है वो लिटरेचर के रहें, फिफ्टी जो हैं वो ग्रामर के रहें और टेन जो हैं वो पेडागॉजी के रहे। ये मैं अंदाज़ा लगा के चल रही हूँ दो हज़ार चौबीस का, क्योंकि जिस तरीके से मैंने इनका जो है वो स्टडी करा है उस हिसाब से है कि भाई कभी ग्रामर ज़्यादा कभी लिटरेचर ज़्यादा। तो इक्कीस में ग्रामर ज़्यादा आई थी और जो है बाकी उसमें जो है पंद्रह में पेडागॉजी ज़्यादा आई थी। तो इस तरीके से मैं मान के जो है वो चल रही हूँ कि हो सकता है चौबीस में इस तरीके का आपको देखने को मिले। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि कोई भी सेगमेंट छोड़िएगा नहीं। उसके अलावा ग्रामर के ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको फर्स्ट पेपर में भी मिलेंगे, फर्स्ट पेपर में भी ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो आप ये मान के चलिए कि मोटा मोटा इतना सारा आपको इंग्लिश पे इतना ध्यान देना है। और अगर इस बार का ये है कि भाई <clears throat> एक उन्होंने फोर्टी परसेंट वो जो क्राइटेरिया है वो ख़त्म कर दिया है फर्स्ट पेपर का, तो आप कम से कम ये है कि भैया मेहनत तो करनी ही है, DSSSB है, कोई it's not a piece of cake, वो पीस ऑफ केक होता तो कोई भी उठा के खा लेता, मेहनत तो करनी है, मेहनत करिए, करने से घबराइए मत, आगे बढ़िए, पीवाईक्यूज को देखिए और मेहनत करिए कि मुझे किस तरीके से। सबसे बड़ी बात इसमें होती है स्पीड की। जैसे मैं अभी आपसे कह रही हूँ ट्वेंटी सेकेंड्स में करिए, थर्टी सेकेंड्स में करिए, टाइम नहीं देता है ये आपको। कोई मेरे को लगता भी नहीं है कि एक घंटे में पूरा सौ क्वेश्चन कंप्लीट भी कर पाता होगा, मगर जितने मान लीजिए आप सौ नहीं कर पाते हैं, आप सेवेंटी फाइव, एट्टी कर क्वेश्चन भी कंप्लीट एट्टी फाइव तक कर लेते हैं, लेकिन जो एट्टी फाइव कर रहे हैं उसमें से आपके एट्टी करेक्ट होते हैं और बाकी फर्स्ट पेपर में होते हैं ठीक, जो बिल्कुल ठीक है। तो nobody can stop you from getting selection.
तो वो चीज़ आपको करनी है कि जो करना है प्रिसाइजली करना है, जो भी काम करना है प्रिसाइजली करना है, स्पीड मेंटेन करके करना है, प्रिसाइजली करना है, तो चीज़ें हो जाएंगी। सिर्फ अगर आप यहाँ पर आके ये सोचो कि भाई आ, मैं यहाँ पर तो आराम से कर लेता, नहीं, ऑनलाइन टेस्ट दे के देखिए, मेहनत करिए, चीज़ें जो है वो करना बहुत ज़रूरी है। अब जैसे हम अपने बैचेस में, मैं अपने बैचेस में क्या करवा रही हूँ कि भाई मैं पढ़ाती हूँ, लेकिन सिर्फ पढ़ाना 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 हो तो मैं कैसे जानूंगी कि मेरे स्टूडेंट्स जो हैं वो परफॉर्म कैसा कर रहे हैं। तो मैं उनको ऑनलाइन टेस्ट असाइन करती हूँ, ऑनलाइन टेस्ट असाइन करती हूँ, उस ऑनलाइन टेस्ट को वो लोग देते हैं, भाई वो उन्हीं के लिए जो पढ़ रहे हैं। ऑनलाइन टेस्ट असाइन करती हूँ, उसमें सारे इसी तरीके के क्वेश्चन स्टैंडर्ड इंग्लिश यूसेज के, और इनमें से the statement has been divided into four parts and choose the one which choose the one which is correct और विच इज़ इनकरेक्ट, इस तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं सारा उसमें मैं उनका पेपर बना के देती हूँ। एंड then जब वो सॉल्व कर लेते हैं तो आफ्टर थ्री फोर डेज मैं उस पेपर को डिस्कस भी करती हूँ, जैसे मैंने आज भी डिस्कस करा है। तो मैं डिस्कस करती हूँ, जो स्टूडेंट्स की क्वेरीज होती हैं वो देखती हूँ। कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन किसी में आंसर गलत मार्क हो जाता है, then I let my students know कि ये क्वेश्चन का आंसर गलत है तो क्यों है, फिर वो स्टूडेंट्स भी बताते हैं कि हाँ भाई ये चीज़ है। तो भैया इसीलिए ज़रूरत होती है कि भाई आप ऑनलाइन टेस्ट अगर आप नहीं दे रहे हैं तो आपकी स्पीड मेंटेन ही नहीं होगी। चलिए खैर इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं। अब जैसे यहाँ पर ये पूछा what did you pay for this, अब आप यहाँ पर ये देखिए कि यहाँ ये वर्ब आ रहा है, अब वर्ब के पहले ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो अगर हम इसकी जगह what did you pay for this, I paid twenty rupees twenty for this, तो इसका आंसर आ रहा है। तो ये कौन सा है, ये क्या है, ये क्वेश्चन पूछने वाला जो वर्ड है दैट इज अ प्रोनाउन, मगर इनमें भी कौन सा प्रोनाउन है, that's interrogative pronoun, that's not distributive, reciprocal और डिमॉन्स्ट्रेटिव, है ना। और जैसे दीज आर माय बुक्स, तो ये डिमॉन्स्ट्रेटिव है, लेकिन व्हाट से अगर हम किसी क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो दैट इज इंटेरोगेटिव। चलिए अब मैं आपको भी टाइम देती हूँ, जितनी देर में मैं क्वेश्चन पढ़ूँ आप भी क्वेश्चन पढ़िए और आंसर दीजिए। They keep away from each other, each other कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, फटाफट देखिए और जवाब दीजिए। हाँ जी, होना हो जाना चाहिए अब जवाब, हो गया आपका जवाब, दैट इज रेसिप्रोकल, जो आपस में जो रेसिप्रोकल रिलेशनशिप को बताता है, परस्पर संबंधों को, उसे क्या कहते हैं, that is called reciprocal pronouns. तो इसका आंसर है दैट इज रेसिप्रोकल, जिसमें से ईच अदर और वन अनदर होते हैं। ईच अदर दो के लिए, वन अनदर दो से ज्यादा के लिए यूज होता है।
He drank little water. तो आप यहाँ पर ये देखिए, अब इसमें सबसे पहले आपको ये बताना ये कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है। वाटर नाउन है और नाउन को जो बारे में बता रहा है दैट्स एन एडजेक्टिव। प्रिसाइजली ये डिटर्मिनर है और जो डिटर्मिनर्स होते हैं वो किसका पार्ट होते हैं, वो एडजेक्टिव्स का पार्ट होते हैं। और डिटर्मिनर्स की एक विशेषता क्या होती है कि डिटर्मिनर्स सिर्फ नाउन के पहले ही आते हैं, जबकि एडजेक्टिव्स नाउन के बाद भी आ सकते हैं, लेकिन determiners are always placed before a noun. Articles are also determine और also called determiners, and each, every, uh, either, neither, little, uh, few, all these etcetera, all these are determiners and they are placed just before a noun. ये नाउन के पहले लगाए जाते हैं, कभी भी बाद में नहीं। He, uh, need not ask my permission. Verb, preposition, primary auxiliary, modal auxiliary. तो आप ये देखो कि जो नीड है यहाँ पर ये किसका काम कर रहा है, उसे मेरी परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर अगर नीड जो है, अगर होता है ही नीड्स माय असिस्टेंस, तो भैया आप ये देख रहे हो कि नीड में ये एस जो है वो ही के हिसाब से लगा, तो वो फाइनाइट वर्ब हो गया और वो जो है वो ऑक्सिलरी हो गया, that's become, that has become an auxiliary, uh, नहीं सॉरी ऑक्सिलरी नहीं, ये बन गया आपका मेन वर्ब। और ये ऑक्सिलरी तो है ही नहीं, ऑक्सिलरी तो हेल्पिंग वर्ब्स को कहा जाता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर ही के साथ नीड आया मगर चेंज नहीं हुआ, नीडेड नहीं हुआ, नीड्स नहीं हुआ। तो इसका मतलब ये है कि ये मॉडल ऑक्सिलरी है और मॉडल ऑक्सिलरी के रूप में नीड या तो नेगेटिव में लगता है या इंटेरोगेटिव में लगता है। तो ये है आपका modal auxiliary. They seldom come here, preposition, adverb, conjunction, verb. अब आप यहाँ पर ये देखिए कि यहाँ हमारा जो पार्ट ऑफ स्पीच है, अगर हम पार्सिंग करते हैं तो दे का मतलब है यहाँ पर ये दैट इज, uh, प्रोनाउन, कम वर्ब, यहाँ कहाँ तो ये एडवर्ब है। कितनी बार आते हैं, कभी कदार आते हैं। तो कितनी बार, हाउ मेनी टाइम्स का जवाब दे रहा है, तो जो हाउ मेनी टाइम्स का जवाब दे रहा है, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, वो क्या है, that is an adverb. We shall start early lest, complete करना है सेंटेंस। अगर लेस्ट दिखता है तो लेस्ट को फॉलो करता है शुड, जहां शुड दिखे फटाक से लगा दो। ये मेरे बनाए हुए किसी, मैंने ऐसा नहीं है मैंने किसी किताब में से सिंपल सिंपल छाट ली और बना लिया, भैया अट्ठारह का पेपर है ये DSSSB का। We shall start early lest we should miss the train.
As soon as the thief ran out of the jail, then the guard fired, fired at him. अब भाई आपको हमें इसमें ना, अ, से कंप्लीट करना है सेंटेंस। हमारा कंजंक्शन है एज सून एज। तो भैया बहुत लोगों के दिमाग में आता है व्हेन लगा दें, तो भाई ऐसा है कि जब हार्डली होता तो व्हेन लगाते। एज सून एज खुद कंजंक्शन है, कंजंक्शन वाला क्लॉज पहले आ रहा है तो प्रिंसिपल क्लॉज बाद में आएगा, तो कोई कंजंक्शन नहीं आएगा। तब as soon as the, uh, uh, thief ran out of the jail, the guard fired at him. तो यहाँ पर आएगा the guard fired at him. अब आप सोच रहे होंगे भाई यहाँ पर हम जो है, अ, वो, अ, यहाँ पर हम हैड क्यों नहीं लगा देते, तो इसलिए नहीं लगा देते कि भाई बात ऐसी है कि एज सून एज का मतलब था जैसे ही, यानी कि दोनों एक्शंस के बीच में टाइम गैप बहुत कम है, और जब काम बहुत, टाइम गैप बहुत कम है तो भाई जैसे ही पहले, अ, थीफ जो है वो भागा, उसके बाद गार्ड ने गोली चलाई, तो बाद में एक्शन तो पहले वैसे भी एक्शन बाद में हुआ है तो पास्ट परफेक्ट लगा नहीं सकते हैं, और दोनों के बीच में जब टाइम गैप कम होता है तो पास्ट इंडेफिनेट का यूज करते हैं। समझे बाबूलाल, ये है reason. Everyone will admit that. अब आप सेंटेंस देखिए, ये नाउन क्लॉज है, पूरा करना है हमने, हमें। Everyone will admit what, that he was innocent, he will be innocent, none of. अब एक सेंटेंस में अगर विल आ रहा है तो अपन विल तो लगाएंगे नहीं। सेंटेंस फ्यूचर में है तो पास्ट की बात नहीं करेंगे, तो अब आगे बोलेंगे ना, अब हर कोई एडमिट करेगा क्या कि वो निर्दोष है, तो that is he is innocent. Select the sentence which is grammatically incorrect होना चाहिए था, लेकिन उसमें लैंग्वेज यही थी। It is too good to be true, you are too kind, Sita is as tall as Sneha, he is rather a careless fellow. मैं खुद सही बोल गई हूँ वैसे। It is too good to be true, too के साथ टू लग सकता है। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ग्रामेटिकली इनकरेक्ट तो वैसे तो ये भी जो है, अ, इनकरेक्ट ही है, बी वाला भी, क्योंकि इसमें जो है जो अच्छे एडजेक्टिव्स होते हैं ना उनके साथ वेरी लगता है, टू नहीं लगता है। तो एक तो बी वाला पार्ट में होना चाहिए। और जब रादर आता है ना तो, अ, he is rather a careless fellow, तो he is a rather careless fellow ए बाद में लगना चाहिए था। तो इस हिसाब से दो हैं इसमें। मैं आपको रादर का जो है कॉन्सेप्ट भी अगर मैं आपको एडवर्ब का सेंस ये बताना चाहूँ तो रादर का मतलब जो होता है ना वो कंप्लीटली का सेंस जो है वो देता है। तो मेरे को अभी आप एक मिनट का टाइम दीजिएगा, मैं आपको जरा कॉन्सेप्ट बताती हूँ उसका, क्योंकि इस तरीके के छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स बहुत हेल्प करते हैं। तो अब मैं आपको थोड़ा सा रादर के बारे में बताना चाहती हूँ, तो मैं आपको रादर के बारे में बता भी रही हूँ। चाहे मुझे चीज़ें याद हो या कुछ भी हो, फिर भी मैं आई, मैं हमेशा जो है बुक्स में से ज़रूर देखती हूँ, क्योंकि ये हमारी सबसे अच्छी जो है वो दोस्त होती हैं, ये हमें भटकने से बचाती हैं। तो मैं इधर उधर की जगह पहले इनके ऊपर जो है इन्हीं से ही चीज़ें देखकर जो है वो बताती हूँ। तो मैं आप लोगों को एक इसमें बताना चाह रही थी, जैसे यहाँ पर है, वैसे तो यहाँ पर आप इसको मैं एक चीज़ बताऊँ कि रादर ऑफ के साथ हम फेयरली यूज़ करते हैं, तो हम यहाँ पर फेयरली जो होता है वो अच्छे एडजेक्टिव्स के पहले आता है और रादर जो होता है वो जो है नेगेटिव एडजेक्टिव्स के पहले आता है। अब जैसे हम इसको इस तरीके से बोल सकते हैं कि a rather difficult question, rather a difficult question, तो he is a rather careless fellow या he is rather a careless fellow. तो भैया ऐसा है कि दोनों में ही दोनों तरीके से जो है वो हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर जो अंग्रेजी में इस पे तो रादर जो है वो नेगेटिव सेंस में he is rather, he is a rather careless fellow या he is rather a careless fellow, दोनों तरीके से लिखा जा सकता है। इसमें जो गड़बड़ है वो बी वाला पार्ट है, क्योंकि टू जो है वो नेगेटिव एडजेक्टिव्स के पहले यूज होता है, पॉजिटिव एडजेक्टिव्स के लिए वेरी का यूज करते हैं। तो यहाँ आना चाहिए यू आर टू काइंड की जगह यू आर वेरी काइंड, ठीक है जी। तो ये इसका आंसर होगा बी। और अगर दो तरीके से इसको लिखा जाता है इसे भी माना सकते हैं, मेरे ख्याल से इसको माना गया था मगर ये कंप्लीटली नहीं, इस, इसको नहीं मान सकते हैं। ये मैंने इसका रीज़न भी बताया कि जो टू एडवर्ब है वो गुड एडजेक्टिव्स के पहले नहीं, नेगेटिव एडजेक्टिव्स के पहले उसे यूज किया जाता है। I am tired, I dash to bed now. Questions के ऑप्शंस देखिए, go, will go, am going, goes. आपको नाउ दिखे इसका मतलब है इस समय की बात हो रही है। जब इस समय की बात हो रही है तो टेंस कौन सा यूज होगा, कंटिन्यूअस। तो कौन सा लगाएंगे, I am going to bed now. I, इसमें I dash I won't be late, I promise, I am promising, will promise, none of these. जब हम किसी से वादा करते हैं तो हम बेसिकली जनरल वे में बात कर रहे हैं, तो इंडेफिनेट टेंस का यूज होता है। कौन सा, प्रेजेंट इंडेफिनेट। आप क्या बोलोगे, I promise I won't be late, I promise I won't be late. Dash for ten days. आपको कहीं पर भी, मैंने ये बात अब यूट्यूब पर कई बार पहले भी बताई हुई है कि अगर आपको सिंस या फॉर दिख रहा है तो उसमें आपको दो टेंसेस लगाने हैं, या तो परफेक्ट लगाओगे या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस लगाओगे।
ठीक है जी। अब यहाँ पर आपको जो है देखो, देखो किसमें जो है आपका कंटिन्यू परफेक्ट टेंस आ रहा है, इसमें आ रहा है। अब यहाँ पर हमने रेनी इसलिए लगाया है क्योंकि ये बारिश वाला मौसम का, इट हैज बीन रेनिंग लगाते तो भी सही था, इट हैज बीन रेनी है तो भी सही है, तो इसका आंसर होगा B, it has been rainy. तो याद रखिएगा सिंस फॉर अगर एज अ प्रेपोजिशन यूज हो रहे हैं तो परफेक्ट टेंस या परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज किया जाएगा। The underlined words indicate that the sentence is he shall be given a present if he, uh, if he pass this year. ठीक है, if he passes this year he shall be given a present. तो ये कहा जा रहा है कि उसको प्रेजेंट दिया जाएगा। आप देख रहे हैं थर्ड पर्सन के साथ शैल का यूज किया जाता है। आपको पता ही होगा कि जो शैल आप फर्स्ट पर्सन के साथ यूज करते हैं आई और वी के साथ, तो वो जनरल फ्यूचर टेंस के लिए यूज किया जाता है। लेकिन अगर आप उसे सेकंड या थर्ड पर्सन में यूज करते हो तो वो थ्रेट के लिए यूज होता है, प्रॉमिस के लिए यूज होता है, डिटर्मिनेशन के लिए यूज होता है। अब आप यहाँ देखिए कि यहाँ सेकंड पर्सन के साथ, सॉरी थर्ड पर्सन के साथ यूज कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, प्रॉमिस कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा, that is a promise. He shall be given a present if he passes this year. In my younger days I dash run 4 miles at a stretch. Can, will, might, could. भाई एक बात बताओ, पास्ट की बात की जा रही है, पास्ट की एबिलिटी की बात की जा रही है, जनरल एबिलिटी की। जनरल एबिलिटी होती है तो कुड लगाते हैं, और विशेष एबिलिटी होती है तो आप बताओ क्या लगाते हैं। ठीक है, आ, तो यहां पर in my younger days I could run, मेरे को तो पता है, आप बताओ क्या यूज होता है विशेष एबिलिटी के लिए। If I could, if I could fly like a bird I dash be with you now. यहां पर ये I could से सेंस में है कि किसी चीज का विश की जा रही है, प्रेजेंट की विश है बट अनफुलफिल्ड डिजायर है, तो प्रेजेंट की विश अगर अनफुलफिल्ड डिजायर हो तो मॉडल यहाँ पर इफ जो है और, एक if I flew like a bird होता, लेकिन यहाँ पर कुड जो है वो प्रेजेंट की डिजायर लेकिन अनफुलफिल्ड डिजायर के सेंस में बताया है। जो बाद वाला जो क्लॉज होता है उसमें वुड ही आता है, तो यहाँ आएगा आई वुड। मतलब आई मीन टू से कि अगर एक प्रेजेंट के अनफुलफिल्ड डिजायर बताते हैं तो हम वुड लगाते हैं कि if I were a king I would appoint you my minister. ठीक है, तो यहाँ पर इस तरीके से बनाते हैं। अब ये देखिए फिल इन द ब्लैंक्स हैं। Each of the players dash given a reward, are, were, have, was. भाई पहली बात, ईच इसका सब्जेक्ट है, जब ईच सब्जेक्ट है तो वर्ब जो है वर्ब कैसा लगना चाहिए, सिंगुलर। तो सिंगुलर देखिए एक ही है एंड दैट इज वॉज।
That is was. Each of the players was given. My sister and my mother dash me to study medicine. दो सब्जेक्ट्स हैं, जब दो सब्जेक्ट्स हैं तो प्लूरल हो गया तो वर्ब भी प्लूरल लगेगा, और जब वर्ब प्लूरल लगेगा तो यह आएगा my sister and my mother want me. तो यहाँ पर आएगा क्योंकि चाहते हैं, तो ये हैव वांटेड मी नहीं होता कि चाह चुके थे, have wanted me to study, तो my sister and my mother want me, वो चाहते हैं इस समय। आप खाली अगर पास्ट में होता तो वांटेड लगा देते। He and I dash at Oxford together. Am, was, were, is. आप देख रहे हैं यहाँ पर सब्जेक्ट के तौर पे दो प्रोनाउंस यूज करे गए हैं, दो प्रोनाउंस यूज करे गए हैं तो भैया दो सब्जेक्ट्स हो गए तो प्लूरल हो गए, तो वर्ब भी प्लूरल लगेगा। यहाँ पर क्या आएगा, वर। एम ना लगा देना, अंजलि सुन रही हो, एम मत लगा देना क्योंकि आई के हिसाब से नहीं बोला जा रहा है। ही एंड आई जो सब्जेक्ट है प्लूरल सब्जेक्ट के हिसाब से हो गया है। Get out of my way whoever you are. यहाँ पर क्लॉजेस जो है वो बता रहे हैं कि कौन से क्लॉजेस हैं। Get out of my way, जो कोई भी तुम हो, तो get out whoever you are, whoever, तो जो कोई भी का जब सेंस देता है, यानी कि हु का, हुम का, व्हाट का जो जवाब देता है वो नाउन क्लॉज होता है, तो इसीलिए ये कौन सा है, that is a noun clause. Life is क्या, what we make of it, तो क्या का जवाब दे रहा है, जो क्या का जवाब देता है वो कौन सा क्लॉज होता है, that is noun clause. Noun clause. I paint, why, because I like painting. ये जवाब दे रहा है किसका, ये वाई का जवाब दे रहा है, ये जवाब दे रहा है वाई का, इसीलिए यहां आएगा adverb clause, that is adverb clause. We eat, why, हम क्यों खाते हैं, पर्पस, पर्पस बता रहा है, तो ये होगा आपका दैट इज एडवर्ब क्लॉज। ये वाले तो मैं नहीं करवा रही, पंचुएशन वाले तो ये इट टेक्स टाइम। पंचुएशन वाले भी है कितने, उसके बाद भी है कई।
तो ये थे आज के हमारे जो हैं वो क्वेश्चंस जो मैंने आपको करवाए, और पंचुएशन वाले भी हैं मगर इसके साथ और मिला के करवाऊंगी क्योंकि फिर मुझे वो और समझाने पड़ते हैं। ऑलरेडी थर्टी थ्री मिनट्स हो गए हैं, तीन मिनट मेरे बातचीत के निकाल के तीस मिनट मुझे पढ़ाते हुए हो गए हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि अब मैं इसको यहीं पर रोकती हूँ। आप लोग पढ़ रहे हैं तो तैयारी अच्छे से करिए, स्पीड मेंटेन करना और स्पीड मेंटेन करते हुए दिमाग को कंट्रोल में रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने के चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए, जो क्वेश्चन करें वो सही करें, ये सब दिमाग में होना चाहिए। ठीक है जी, that's all for today, bye bye.